सीए को लागू करने से जुड़े नियमों को सोमवार को अधिसूचित कर दिया गया था। तब से लेकर इसको लेकर बवाल देखा जा रहा है। इस बिल का उद्देश्य पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए छह समुदायों, हिंदू, ईसाई, सिख, जैन, बौद्ध और पारसी के शरणार्थियों को भारत की नागरिकता देना है। गृह मंत्रालय ने कहा है कि भारतीय मुसलमानों को चिंता करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि सीए में उनकी नागरिकता पर असर डालने के लिए कोई प्रावधान है ही नहीं। इसका वर्तमान 18 करोड़ भारतीय मुसलमानों से कोई लेना देना है ही नहीं। भारत एट नाइन देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। देश में इन दिनों सबसे ज्यादा जो चर्चा हो रही है वो तो लोकसभा चुनाव की हो रही है और इसके अलावा सीए को लेकर हो रही है। संशोधन अधिनियम 2019 यानी कि सीए को लागू करने से जुड़े नियमों को सोमवार को अधिसूचित कर दिया गया था। तब से लेकर इसको लेकर बवाल देखा जा रहा है। सीए पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए बिना दस्तावेज वाले गैर मुस्लिम प्रवासियों को नागरिकता देने के लिए है। सीए के नियम जारी हो जाने के बाद अब मोदी सरकार 31 दिसंबर 2014 तक भारत आए बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के प्रताड़ित गैर मुस्लिम प्रवासियों यानी कि हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी और ईसाइयों को भारतीय नागरिकता देना शुरू कर देगी। नागरिकता संशोधन कानून को केंद्र सरकार ने साल 2019 में संसद में पास किया था। इस बिल का उद्देश्य पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए छह समुदायों, हिंदू, ईसाई, सिख, जैन, बौद्ध और पारसी के शरणार्थियों को भारत की नागरिकता देना है। वैसे इस बिल में मुस्लिम समुदाय को शामिल नहीं करने पर कई राजनीतिक पार्टियों द्वारा लगातार विरोध किया जा रहा है। तीन साल पहले जब संसद में यह संशोधन कानून पास हुआ था तो इस पर पूरे देश में तीखी प्रतिक्रिया और विरोध देखने को मिला था। सियासी पार्टियों ने भी इसका विरोध किया था, लेकिन सरकार ने इसे लेकर न केवल स्थिति साफ की थी बल्कि इस कानून को लेकर जवाब भी दिए थे। तो आइए जानते हैं कि ये कानून और इसे लेकर सरकार का क्या कुछ कहना है। नागरिकता संशोधन कानून क्या है, बार-बार हम इसे समझा रहे हैं क्योंकि अभी भी लोगों में कई तरह की कंफ्यूजन है। ये कानून किसी को भी नागरिकता से वंचित नहीं करता, ना ही ये किसी को नागरिकता देता है। ये केवल उन लोगों की श्रेणी को संशोधित करता है जो नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये ऐसा उन्हें आवेदन करने वालों को अवैध प्रवासी की परिभाषा से छूट देकर करता है। कोई भी व्यक्ति जो कि हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी या ईसाई समुदाय से संबंधित है और अफगानिस्तान, बांग्लादेश या पाकिस्तान से है, जो कि भारत में 31 दिसंबर 2014 को या इससे पहले प्रवेश कर गया है और जिसे केंद्र सरकार के द्वारा या पासपोर्ट यानी कि भारत में प्रवेश अधिनियम 1920 की धारा 3 की उपधारा 2 के खंड सी या विदेशी अधिनियम 1946 के प्रावधानों के आवेदन या उसके अंतर्गत किसी नियम या आदेश के तहत छूट दी गई हो। इस छूट के लिए कानूनी ढांचा 2015 में गृह मंत्रालय द्वारा जारी दो अधिसूचनाओं में पाया जाता है।
चार, यह अधिसूचना केवल उन्हीं लोगों को छूट देती है जो हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी या ईसाई हैं, अफगानिस्तान, बांग्लादेश या पाकिस्तान से हैं और अगर वो भारत में 31 दिसंबर 2014 से पहले धार्मिक उत्पीड़न की आशंका से भारत में प्रवेश कर गए थे। ये उनके लिए है। बेसिकली ये क्लियर कट है कि ये उन्हीं के लिए है। नागरिकता संशोधन कानून अब सरकार ने आखिरकार पूरे देश भर में लागू कर दिया है और लोकसभा चुनाव से ठीक पहले बीजेपी सरकार का ये कदम काफी अहम भी माना जा रहा है। ये वही कानून है जिसे लेकर कुछ साल पहले देश भर में कई प्रदर्शन हुए थे। इन प्रदर्शनों में एक नारा खूब चला था जिसमें लोग कह रहे थे कि कागज नहीं दिखाएंगे, कागज नहीं दिखाएंगे। जी हाँ, कागजों पर आधारित कर दिया था। अब नागरिकता कानून लागू होने के बाद भी कागज वाली बातें सामने आ रही हैं। इसलिए आज हम आपको ये भी बता दें कि नागरिकता कानून लागू होने के बाद क्या अब सभी को अपने कागज दिखाने होंगे, किन्हें मिलेगी नागरिकता। सबसे पहले समझते हैं आखिरकार सीए को क्यों लाया गया और इसे लेकर विवाद क्यों हो रहा है। दरअसल इसके नाम से जाहिर है कि इसे नागरिकता देने के लिए लाया गया है। हिंदू, सिख, बौद्ध, बार बार हम इस पर फोकस कर रहे हैं। हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई समुदाय के लोग सीए के तहत नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं। ऐसे तमाम शरणार्थियों के लिए नागरिकता कानून लाया गया है। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश से 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत आए लोगों को नागरिकता दी जाएगी। भारत में 5 साल से ज्यादा वक्त से रहने वाले लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। 5 साल, आप समझ रहे हैं, 5 साल से अगर आप भारत में रह रहे हैं, आप प्रताड़ित हैं और शरणार्थी हैं, बांग्लादेश से, पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से यहाँ आए हैं, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। विवाद क्यों हो रहा है? महत्वपूर्ण यह है कि अब भी विवाद हो रहा है लागू होने के बाद भी। हालांकि वैसे प्रदर्शन नहीं देखे जा रहे हैं जैसे कि हमने पहले देखा था 2019 में, 2020 में, लेकिन अंदर खाने अभी भी सियासी दल इसको लेकर जनता के बीच जा रहे हैं और जनता के सामने इस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं। टीवी डिबेट्स में भी हमने देखा होगा। अब सवाल है कि आखिर इस कानून को लेकर विवाद क्यों हो रहा है? दरअसल सीए के तहत मुस्लिमों को नागरिकता देने का प्रावधान नहीं रखा गया है, तो धर्म काटा कहीं ना कहीं से कहा जा रहा है। यही विवाद की असली जड़ है। प्रदर्शन करने वाले लोगों का कहना है कि भारत जैसे धर्मनिरपेक्ष देश में किसी एक समुदाय को छोड़ने वाला कानून नहीं लाना चाहिए था। मुस्लिम समुदाय के लोग भारत के शरण लेने के 11 साल बाद नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं। सोचिए आप, अगर आप मुस्लिम समुदाय से हैं, अगर आपने 11 साल बिता दिए हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। लेकिन ये बात आपको कोई नहीं बता रहा होगा क्योंकि बरगलाने की कोशिश है। क्या सभी को कागज दिखाने होंगे? सबसे वाजिब और सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला सवाल यही है। सोशल मीडिया खंगालेंगे तो यही सवाल हर कोई कर रहा है कि क्या सबको कागजात दिखाने पड़ेंगे।
लोगों के मन में सबसे बड़ा सवाल, क्या सीए के बाद सभी को कागज दिखाने होंगे? इसका जवाब है कि भारत में रहने वाले लोगों पर इस कानून का कोई भी असर नहीं पड़ने वाला है। नहीं, बिल्कुल नहीं। आप भारत में जन्मे हैं, भारत के निवासी हैं, भारत के हैं मूल रूप से, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद आप भारत में रह रहे हैं तो आपको किसी तरह का कोई कागज दिखाने की जरूरत नहीं है। ये बात इसलिए मैं ज्यादा जोर देकर कह रही हूँ क्योंकि लोग ये सोच रहे हैं कि क्या हमें भी कागज दिखाने होंगे, चाहे वो हिंदू हो मुस्लिम हो, क्या हमें भी कागज दिखाने? अरे नहीं दिखाने होंगे, ना ही हिंदुओं पर लागू है ना ही मुसलमानों पर लागू है। सिर्फ और सिर्फ बरगलाने की कोशिश की जा रही है आप लोगों को, ये आप लोगों को समझना पड़ेगा। ये कानून सिर्फ और सिर्फ उन लोगों के लिए है जो दूसरे देशों से भारत आए हैं और नागरिकता की गुहार लगा रहे हैं। जबरदस्ती नहीं है कि आप आइए आपको पकड़ कर लेकर आएंगे कि आज आइए हम नागरिकता दे रहे हैं, हम बांट रहे हैं नागरिकता, ऐसा सीन बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप इसके लिए आवेदन करते हैं, आप प्रताड़ित हो रहे हैं बाहर, ऐसे तो फिर सारे के सारे जो लोग रह रहे हैं बाहर वो सभी यहाँ आ जाएंगे, चाहे वो हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो। वो लोग चिन्हित किए जाएंगे कि वो प्रताड़ित हैं, वहां पर उन्हें किसी तरीके का कोई अधिकार नहीं दिया जा रहा है, ना तो पूजा का अधिकार दिया जा रहा है, ना अर्चना का अधिकार दिया जा रहा है, ना उनके जो मौलिक अधिकार हैं वो उन्हें मिल पा रहे हैं, उन्हें प्रताड़ित किया जा रहा है, महिलाओं के साथ अत्याचार हो रहा है, बच्चियों से बलात्कार हो रहा है। ये प्रताड़ना है। इसके तहत अगर आप शरणार्थी बन के भारत में आए, आपको भारत सेफ लग रहा है, आप चाहते हैं कि आप भारत में ही रहें हमेशा के लिए, तो आपको नागरिकता मिलेगी। भारत में रहने वाले लोगों को संविधान के तहत नागरिकता का पूरा पूरा अधिकार है। कागज दिखाने का तर्क देने वालों का यह कहना है कि सीए के साथ ही national register of citizen NRC page यहां फंस जाता है। लोग सीए और एनआरसी को एक ही समझने लगते हैं। सीए एनआरसी में बहुत बड़ा अंतर है, इसे समझना पड़ेगा। एनआरसी को भी सरकार की तरफ से लाया जाएगा, अभी लाया नहीं गया है, लाया जाएगा। लेकिन लोग सोच रहे हैं कि ये एनआरसी है, एनआरसी नहीं है, ये सीए है, जिसमें उन लोगों को परेशानी होगी जिनके पास उचित दस्तावेज नहीं होंगे। यहां समझना जरूरी है। दावा किया जा रहा है कि सरकार जो दस्तावेज मांग रही है वो सभी लोगों के पास उपलब्ध नहीं होंगे। अब ऐसे में लाखों लोगों पर नागरिकता खोने का खतरा होगा। इसके लिए असम में हुए एनआरसी का तर्क दिया जाता है, जिसमें करीब 19 लाख लोगों के नाम लिस्ट से बाहर थे। केंद्र सरकार की तरफ से जब से नागरिकता संशोधन अधिनियम लागू किया गया है तब से इसे लेकर काफी विवाद है। विपक्ष लगातार सरकार की इसे लेकर आलोचना कर रहा है। इस बीच सरकार ने एक बार फिर से कहा कि सीए भारतीय मुसलमानों की आजादी, उन्हें मिलने वाले मौकों को कम नहीं करता। सरकार ने यह भी कहा है कि दुनिया में कहीं भी से भी आने वाले मुसलमानों को भारतीय नागरिकता लेने पर कोई रोक नहीं है। दरअसल विपक्ष का कहना है कि सरकार सीए को लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए लाई है ताकि धार्मिक ध्रुवीकरण किया जा सके। बीजेपी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार ने सोमवार को, यानी कि 11 मार्च 2024 ऐतिहासिक तारीख है, सीए के नियमों को नोटिफाई किया। इस तरह सीए 2019 में पास होने के 4 साल बाद लागू हुआ है। इसके तहत 31 दिसंबर 2014 में पहले भारत आए पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान के बिना दस्तावेज वाले गैर मुस्लिम प्रवासियों को भारत की नागरिकता दी जाएगी। सरकार ने जवाब क्या दिया है?
खबरों की माने तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के तहत आने वाले गृह मंत्रालय ने कहा है कि नागरिकता अधिनियम की धारा छह के तहत दुनिया में कहीं से भी मुसलमान भारतीय नागरिकता मांग सकते हैं। ये प्राकृतिकरण यानी कि नेचुरलाइजेशन के जरिए नागरिकता से जुड़ा हुआ है। मंत्रालय ने कहा है कि इस्लाम के अपने तौर तरीकों का पालन करने की वजह से इस्लामिक देशों, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान में सताए जाने वाले मुसलमानों को मौजूदा कानूनों के तहत भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन करने से नहीं रोका जा रहा। मंत्रालय ने आगे ये भी कहा है कि सीए नेचुरलाइजेशन को रद्द नहीं करता है। इसके किसी भी विदेशी देश से आए मुस्लिम प्रवासी सहित कोई भी व्यक्ति जो भारतीय नागरिकता बनना चाहता है, भारत का नागरिक बनना चाहता है, रहना चाहता है, मौजूदा कानूनों के तहत इसके लिए आवेदन कर सकता है। गृह मंत्रालय ने कहा है कि भारतीय मुसलमानों को चिंता करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि सीए में उनकी नागरिकता पर असर डालने के लिए कोई प्रावधान है ही नहीं। इसका वर्तमान 18 करोड़ भारतीय मुसलमानों से कोई लेना देना है ही नहीं। उनके पास भी बाकी के नागरिकों की तरह ही अधिकार हैं। क्लियर कट है, सरकार गृह मंत्रालय की तरफ से सब कुछ क्लियर है, तो आपको किसी भी उलझन में नहीं पड़ना है, समझना है कोई भी मुसलमान नागरिकता ले सकता है। सीए के तहत की बात नहीं करी की जा रही है। अगर आप प्रताड़ित हैं, आप आकर आवेदन कर सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जो मुसलमान हिंदुस्तान में रह ही रहा है उसको कोई भी टच नहीं करने वाला है, उसे डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। एनआरसी जब आएगा, जब देखा जाएगा किस तरह के प्रावधान होंगे, क्या रूल और रेगुलेशंस होंगे, लेकिन फिलहाल सीए को लेकर मुसलमानों को समझना पड़ेगा कि वो अगर भारत के निवासी हैं, भारत में रह रहे हैं, तो आपको भारत से कोई नहीं निकाल सकता, क्योंकि भारतीय संविधान के तहत आपका वो मौलिक अधिकार है यहाँ रहना, क्योंकि आप यहीं आए हैं, यहीं आगे दर पीढ़ी आपकी जनरेशन जो है वो बढ़ती रही है। तो ऐसे में आपको डरने की, घबराने की ज़रूरत नहीं है और किसी तरह के कोई कागजात दिखाने की अभी ज़रूरत नहीं है। हाँ, एनआरसी आता है तो शायद कुछ और नियम कानून हो सकते हैं, वो बात की बात है, लेकिन फिलहाल सीए को मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ही आसान भाषा में आपको समझा दिया है। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगा। कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कल फिर लौटेंगे किसी और मुद्दे पर बात करेंगे। धन्यवाद।